पुष्पांजलि वेदांग पीठ में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए एक नया विषय लेके आए हैं। वो ऐसा विषय है जो कि एक ज्योतिषी के लिए जानना परम आवश्यक है। वो विषय है सामुद्रिक शास्त्र। सामुद्रिक शास्त्र सामुद्रिक ऋषि द्वारा लिखा गया था। इन ऋषि मुनि का नाम बारह मेहर ने भी अपने ग्रंथों में कई जगह लिखा है। बल्कि इस सामुद्रिक शास्त्र द्वारा, समुद्र ऋषि के द्वारा जो घोषणाएं की जाती थीं, हस्तरेखा द्वारा, शरीर के अंगों द्वारा, वो घोषणाएं इतनी सटीक होती थीं, इतनी सत्य होती थीं कि बारह मेहर ने किसी भी वाक्य को सत्य बताने के लिए सामुद्रिक ऋषि का नाम लिया है। इसलिए किसी भी ज्योतिषी के लिए जन्म कुंडली, वास्तुशास्त्र, उसके अलावा सामुद्रिक शास्त्र का अध्ययन अवश्य करना चाहिए। क्योंकि जन्म कुंडली निर्माण करने में कई प्रकार की परेशानियां आती हैं, जैसे कि जातक का जन्म समय सही ज्ञात ना हो। इसके अलावा गणनाएं करना पड़ती हैं, बहुत लंबा चौड़ा गणित करना पड़ता है। गणित करने के बाद शुद्ध लग्न निकालना पड़ती है। इसके बाद में सूर्य सिद्धांत, आर्य सिद्धांत, ग्रह लाघव और कई प्रकार के गणित विद्यमान हैं जिनके ग्रह स्पष्ट अलग-अलग होते हैं। तो ऐसी स्थिति में फलादेश करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा ग्रहों की स्थिति क्या है, ग्रहों की युति क्या है, उन ग्रहों को कौन-कौन देख रहा है, अशुभ ग्रह देख रहे हैं या शुभ ग्रह देख रहे हैं, महादशा किसकी है, गोचर किसका है, इतना सारा अध्ययन करने के बाद भी अंतिम निष्कर्ष निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसकी तुलना में सामुद्रिक शास्त्र प्रत्यक्ष भी है। हमारे हाथ की रेखाएं, हमारे शरीर का आकार, हमारी वाणी, हमारे बाल, शिख, नख, यानी कि हमारे शरीर के जो अंग हैं वो प्रत्यक्ष हैं।
इनमें यदि हम देख लेते हैं, उनके गुणधर्म देख लेते हैं, तो फलादेश कहना बिल्कुल सरल हो जाता है। तो इसमें प्रोबेबिलिटीज नहीं होती हैं, बिल्कुल सटीक फलादेश आता है। इसलिए जब कोई भी जन्म कुंडली देखें तो जन्म कुंडली देखने के बाद उसके हस्तरेखाएँ और उसके जो शरीर के जो अन्य अंग हैं, जो जो आवश्यक देखना आवश्यक समझते हैं, वो ज़रूर देखना चाहिए। तो हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत उसका फलादेश सटीक आ जाएगा। इसके बाद भी यदि फलादेश सटीक नहीं आ रहा है तो उसके घर का वास्तु देखना चाहिए। इन तीनों विधाओं को मिला करके हम इस स्थिति में पहुंचते हैं कि बिल्कुल सटीक निर्णय ले सकें। हमारी जो जन्म कुंडली होती है, हमारा जो जन्म होता है उसके आधार पर है। तो हमारा जो जन्म है वो प्रारब्ध के अनुसार होता है, यानी जन्म कुंडली के जो ग्रह हैं वो प्रारब्ध के अनुसार हैं। क्योंकि मनुष्य प्रारब्ध के अनुसार जन्म लेता है, लेकिन जन्म लेने के बाद जब शरीर प्राप्त करता है तो कुछ ना कुछ कर्म करता है। तो जो कर्म करता है उनका जो संचय होता है, उस संचय के अनुसार भी फलादेश में अंतर आ जाता है। इसीलिए जो हाथ की रेखाएं हैं और शरीर के जो अन्य अंग हैं उनमें भी कर्मों के अनुसार अंतर आता जाता है। तो चूँकि जन्म कुंडली तो फिक्स है, जन्म के समय जो ग्रह जहाँ थे वो जन्म के समय भी थे, और उस कुंडली को आप सत्तर साल की उम्र में देखेंगे तो भी वही कुंडली होगी। लेकिन जब उसके बीच के जो कर्म हैं उसके अनुसार यदि अंतर आना महसूस हुआ तो वो कैसे देखेंगे, उसके लिए हमारा सामुद्रिक शास्त्र है। इसीलिए सामुद्रिक शास्त्र का अत्यंत महत्व है। सामुद्रिक शास्त्र सरल है क्योंकि हस्तरेखाओं को देखा और देख करके उसका ज्ञान करके निर्णय किया। इसमें किसी प्रकार की कोई गणनाएँ नहीं करना है, किसी प्रकार की कोई संभावनाएँ नगण्य हो जाती हैं। इसीलिए हस्त हस्तरेखा का जो शास्त्र है वो अत्यंत लोकप्रिय है। हमारे आज से पचास साठ साल पहले जब घड़ियाँ नहीं हुआ करती थीं, उस समय जन्म समय ठीक ठाक नहीं आता था, अंदाज से जन्म समय लेते थे, लेकिन तब भी हमारे विद्वान बिल्कुल सटीक निर्णय देते थे। उसका कारण ये था कि उस समय गणित का कोई मतभेद नहीं था, तो जन्म कुंडली समान रूप से बनती थी। गणित की विभिन्न पद्धतियाँ उपलब्ध थीं, लेकिन जो है उनमें यह निर्णय फिक्स था कि सूर्य सिद्धांत द्वारा ही हमारे लिए कुंडली का निर्माण करना है या ग्रह लाघव द्वारा करना है, उसका फल देखते थे। लेकिन चूँकि हस्तरेखा एक ऐसी रेखा है जो प्रत्यक्ष रूप से दिखती है, उसमें कोई गणना नहीं करना पड़ती है। तो हमारे प्राचीन काल के विद्वान हस्तरेखा और शरीर के अन्य अंगों के जो लक्षण हैं उनको देख करके और बिल्कुल सटीक निर्णय दे देते थे। इसलिए हम ये चाहते हैं कि जो भी हमारे जो ज्योतिष के विद्वान हैं वो कुंडली के साथ साथ में हस्तरेखा यानी कि सामुद्रिक शास्त्र का अध्ययन करें, साथ साथ में वास्तु का भी अध्ययन करें। पिछली कक्षाओं में हमने वास्तु के बारे में काफ़ी कुछ हमारे जो ग्रंथ कहते हैं, प्राचीन ग्रंथ कहते हैं, उसके बारे में वर्णन किया था। अब हम आगामी और भी जो कक्षाएं लेंगे उन कक्षाओं में हम सामुद्रिक शास्त्र का वर्णन करेंगे। तो आइए सबसे पहले सामुद्रिक शास्त्र का परिचय प्राप्त करते हैं। जैसे कि बताया कि सामुद्रिक शास्त्र की रचना समुद्र ऋषि द्वारा की गई थी। अब सामुद्रिक शास्त्र में आता क्या क्या है? पहला आता है नख शिख वर्णन, नाखून से लेकर के और शिखा, जैसे कि हमारे पैर के नाखून हैं, वहाँ से लेकर के जो ऊपर तक अंग चले आए, उन अंगों के बाद में अंतिम अंग हमारा क्या है, चोटी है। तो नख से लेकर के शिखा तक का जो फल कथन है वो जो है सामुद्रिक शास्त्र कहलाता है। अब इसमें सामुद्रिक शास्त्र में हमारे अंगों का आकार और स्वभाव के जो लक्षण हैं उनको भी हम शामिल करते हैं। इसके बाद में वर्तमान में इस शास्त्र को केवल हस्तरेखा कह देते हैं। सामान्य जो व्यक्ति हैं, सामान्य जो जानकार हैं, वो समुद्र शास्त्र को हस्तरेखा का पर्याय मानते हैं, जबकि हाथ की रेखा इस नख से लेकर शिख के बीच का एक अंग है। उदाहरण के लिए ये देखिए, ये मानव है, ये इसके हाथ हैं, ये उसकी अंगुलियां हैं, ये शरीर है, ये उसके पैर हैं। तो यहाँ पे नख से लेकर के और जो शिखा है, यहाँ तक के जितने भी अंग हैं सबका आकार वर्णन जो करते हैं उसमें स्वभाव भी आ जाता है। ये हमारा जो है सामुद्रिक शास्त्र कहलाता है। लेकिन हस्तरेखा केवल हाथ की रेखाओं के आधार पर है और कहीं कहीं पर पैरों की रेखाएं जो नीचे होती हैं, पदरेखा भी बोलते हैं, इनको जो है सामान्य तौर पर समझा जाता है। हालांकि हस्तरेखाओं का इन सब में सबसे ज़्यादा महत्व है, क्योंकि हस्तरेखाओं द्वारा हमारे लिए अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त होती है, जितनी अन्य अंगों के द्वारा प्राप्त नहीं होती है। हस्तरेखा द्वारा मैक्सिमम जानकारी प्राप्त होती है, इसलिए हस्तरेखा का ज़्यादा महत्व है।
हस्तरेखा क्या है? सरल है, क्योंकि जो आपने हाथ की रेखा देखी उसका फल आपने तत्काल कथन कर दिया। आपने रेखा देखी और रेखा का आपको ज्ञान है तो उसका क्या क्या फल है आपने फट से उसका कथन कर दिया। इसमें कोई गुणा भाग आपको नहीं करना है, ग्रह स्पष्ट नहीं करना है, लगन नहीं निकालना है, प्रत्यक्ष है। प्रत्यक्ष रेखा दिखती है, उसका फल भी बिल्कुल प्रत्यक्ष है, इसीलिए ये जो है सरल है। दूसरा निश्चित है। निश्चित मतलब इसमें प्रोबेबिलिटीज नहीं है। जैसे कि ज्योतिष में प्रोबेबिलिटीज क्या होती हैं, ग्रह स्पष्ट अलग अलग हैं, भाव स्पष्ट करने की विधियां भी अलग अलग हैं, इसके बाद में आपके ग्रहों की दृष्टियां अलग अलग हैं, इसके बाद ग्रहों की युतियां अलग अलग हैं। जैसे दो ग्रह युति कर रहे हैं यानी एक साथ में हैं तो जो है उनका फल अलग है, तीसरा ग्रह और उनके साथ हो गया तो उसका फल फिर बदल गया, चौथा ग्रह साथ में हो गया तो और अलग फल बदल गया, एक ग्रह देख रहा है तो अलग फल है, दो ग्रह देख रहे हैं तो अलग फल है। इस तरह से ज्योतिष में हज़ार से अधिक प्रोबेबिलिटीज हैं, इसलिए उसके द्वारा निर्णय करना बड़ा कठिन हो जाता है। और हस्तरेखा में ऐसी कोई प्रोबेबिलिटीज है ही नहीं। हस्तरेखा में तो जो आपने रेखा देखी, मान लीजिए ये हाथ है, ये अंगूठा है, ये हाथ है, इस हाथ में आपने जो है देखा कि एक रेखा ये है, तो रेखा है, उसमें कोई गुणाभाग करना ही नहीं है। अब रेखा का आपको केवल वर्ण, आकार, उसकी, उसका जो चरित्र है, उसकी विशेषताएं हैं, वो जो है अब आपने यदि देख ली तो आपका फल जो है सटीक हो जाएगा। इसलिए बहुत सरल है और निश्चित है, क्योंकि इसमें प्रोबेबिलिटीज नहीं है, संभावनाएं नहीं है। इसमें जो है प्रत्यक्ष सामने देख रहे हैं, रेखा है, कटी है तो फल खराब, नहीं कटी है तो फल अच्छा। रेखा है यदि गहरी है तो बहुत अच्छी, पतली है तो भी ठीक है, लेकिन यदि मान लो वो उसमें कई शाखाएं हैं तो ख़राब है। कितना सरल है, इसमें कोई गुणा भाग नहीं करना। इसलिए जो है हमारे लिए ये निश्चित फल देती है। और सबसे महत्वपूर्ण जो इसका एक चरित्र है वो है फल की पुष्टि, यानी कि जहाँ हमें जन्म कुंडली में निर्णय लेने में अस्पष्टता आ रही हो तो उसी बिंदु को लेकर के, उस बिंदु को लेकर के आप हस्तरेखा देख लीजिए, तो हस्तरेखा उस संभावना की पुष्टि कर देगा। क्योंकि जैसे मान लो किसी को देखा कि उसको अल्पायु योग है, जन्म कुंडली में देखा अल्पायु योग है, अभी आप जन्म कुंडली उठा के देखेंगे तो कम से कम 25% लोगों को अल्पायु योग दिखेगी, लेकिन वो फलित तो नहीं होती। कई लोगों को राजयोग दिखता है कुंडली में, फलित नहीं होता। तो उसकी पुष्टि हमें कहाँ करना है? उसकी पुष्टि हमें हस्तरेखा से करना है।
ठीक है, तो हस्तरेखा क्या करती है? इसका जो शास्त्र है ये फल कथन की पुष्टि करता है। ये जो है फल कथन की पुष्टि करता है कि हाँ, ये जो जन्म कुंडली में फल दिखाया जा रहा है वो भले ही उसकी दशा प्राप्त हो, महादशा प्राप्त जब भी हो, तब जो है यदि हस्तरेखा दिखा रही है तो वो फल घटित होगा ही। इसीलिए हमारे लिए हमारे लिए क्या करना है, सामुद्रिक शास्त्र का अध्ययन करना अत्यंत आवश्यक है। बस आज की कक्षा यहीं समाप्त करते हैं। कल की कक्षाओं में हम सामुद्रिक शास्त्र में सबसे पहले चोटी, बाल, हमारा माथा यानी मस्तक, कान, नाक, आँख इत्यादि का हम जो है वर्णन करेंगे और उनके फलों को हम विवेचन करेंगे। हाँ, यहाँ एक बात और है कि चूँकि हस्तरेखा विज्ञान पूरे विश्व में छाया हुआ है, कीरो के नाम को सभी जानते हैं, कीरो के नाम को सभी जानते हैं। कीरो भी एक हस्तरेखा का विशेषज्ञ था। इसके अलावा जो हमारे अन्य देश हैं उनमें कहीं ना कहीं हस्तरेखा कई रूप में विद्यमान है। हमारे भगवान गौतम बुद्ध ने भी हस्तरेखा के ऊपर एक ग्रंथ लिखा था। तो इस प्रकार से हस्तरेखा काफ़ी लोकप्रिय विषय रहा है। लेकिन विदेश में जो कीरो था या अन्य जगह पे जो अन्य विद्वान हुए हैं, उनके और हमारे ग्रंथों में कुछ रेखाओं को लेकर के काफ़ी मतभेद हैं। तो यहाँ पर हम केवल उन्हीं हस्तरेखाओं का वर्णन करेंगे या उनका नामकरण करेंगे जो हमारे प्राचीन ग्रंथों में हैं। उदाहरण के लिए एक हमारे अधिकांश लोगों को ये पता है कि ये हमारी जीवन रेखा होती है, ये इसको जीवन रेखा कहते हैं। वास्तव में जो है हमारे प्राचीन ग्रंथों में ये जीवन रेखा नहीं है, ये पितृ रेखा है। जीवन रेखा को उन्होंने ये कहा है कि जो कनिष्ठिका उंगली है, छोटी उंगली है, उससे लेकर के और तर्जनी के यहाँ मध्य तक जो जाती है, ये जीवन रेखा है। तो यहाँ पर हम जो है जीवन रेखा इसको नहीं बोलेंगे, इसको हम बिल्कुल भी जीवन रेखा नहीं बोलेंगे, क्योंकि हमारे शास्त्रों में जीवन रेखा नहीं है। हमारे शास्त्रों में जो है जीवन रेखा ये है, जिसको कई लोग हृदय रेखा बोलते हैं, आधुनिक वाले जो हमारे बाहर के विद्वान हैं इसको हृदय रेखा बोलते हैं। और उन विद्वानों को देखते देखते हमारे यहाँ के भी विद्वान यही कहने लगे कि ये जीवन रेखा है और ये हृदय रेखा है। ये मैंने आपको संक्षिप्त में अभी यहाँ बताया है कि किस प्रकार से भेद रहेगा। तो वहाँ पर जब भेद आएगा तो आपको हम कोशिश करेंगे बताने की कि विदेशी लोग क्या कहते हैं। लेकिन हमारे जो ग्रंथ हैं, प्राचीन ग्रंथ हैं, समुद्र ऋषि ने जो लिखा है वो क्या लिखा है, हम केवल उसकी चर्चा करेंगे और वो आप प्रैक्टिकल में भी देखेंगे।
क्योंकि हम यहाँ भारतवर्ष में हैं, भारतवर्ष में जो भारतीय ग्रंथ है उस ग्रंथ के अनुसार ही फल फलीभूत होगा, इसमें किसी प्रकार की शंका नहीं है। जैसे कि सामुद्रिक शास्त्र में कई जगह आकार और स्वभाव और लक्षण के आधार पर फल फल कहा गया है, तो भारतीय परिवेश के अनुसार वो आकार कहा गया है। जैसे कि हमारे यहाँ गौर वर्ण भी होते हैं, श्याम वर्ण भी होते हैं, लेकिन कई जगह देशों में आपको श्याम वर्ण दिखाई नहीं देंगे, जैसे अंग्रेज कोई काले वर्ण का होता ही नहीं है। तो हमारे सामुद्रिक शास्त्र में जब काले रंग का वर्णन आएगा तो हम काले रंग का वर्णन करेंगे तो वो हमारे ही काम का है, ठीक है। जहाँ गोरे का वर्णन करेंगे तो वहाँ वो हमारे यहाँ का गोरा है, ठीक है। उनका रंग जो है क्या है, वो चित्र विचित्र रंग है, तो जहाँ चित्र विचित्र रंग का आएगा वहाँ पर उनके लिए लागू होगा। इसलिए हम अपने शास्त्रों पर विश्वास करें, अपने जो भारतीय ग्रंथ हैं उनकी जो रेखाओं के नाम जो दिए हैं उसमें उन पर ही चर्चा करेंगे, वही अपने लिए हंड्रेड परसेंट फलीभूत होंगे। इस प्रकार से आज का विषय समाप्त करते हैं। जय राम जी की, नमस्कार।